Welcome to my channel. क्या आप यकीन करोगे अगर मैं आपसे कहूँ, ये chicken tandoori tikka मैंने अपने घर में बनाया है, वो भी बिल्कुल हेल्दी तरीके से। आइए देखते हैं ये कैसे बना। सबसे पहले हम बोनलेस chicken के पीसेस को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। यहाँ मैंने हाफ किलो chicken लिया है, आप अपने ज़रूरत के हिसाब से लेना। chicken के पीसेस को अच्छे से धो लेना है और उस पर हम डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर और क्योंकि ये तंदूरी है इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा तंदूरी मसाला। अब हम डालेंगे थोड़ी सी दही, थोड़ा सा नमक और लाल मिर्च का पेस्ट। इन चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। ये लाल मिर्च का पेस्ट आपके घर में हो तो डालना, वरना आप सूखी मिर्चों को मिक्सी में चला के उसका पेस्ट बना के डाल सकते हो। इससे रंग बहुत अच्छा आता है। एक बार ये मसाले chicken के साथ अच्छे से मिल जाए, फिर आती है वो आखिरी कुछ चीज़ें जो इसमें डालना बहुत ज़रूरी है, जैसे अदरक लहसुन का पेस्ट, नींबू का रस और मैं ये डालती हूँ रेसिपी में दोस्तों, आप भी डालना थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा केवड़ा वाटर। इससे एक अलग ही स्मेल आती है, एक अलग ही खुशबू आती है खाने में। अभी फिर इन चीज़ों को हम अच्छे से chicken में मिला लेंगे। अपना ज़्यादातर काम हो चुका है, अब इस chicken को हम रेस्ट करने के लिए छोड़ेंगे। मैंने chicken को 30 मिनट के लिए फ्रिज में रखा था, आप चाहो तो एक से दो घंटा भी रख सकते हो। जितना आप chicken को रेस्ट करोगे उतना ही इसका स्वाद बढ़ेगा, मसाले chicken के अंदर घुस जाएंगे। आधा घंटा हो चुका है, अब मैंने air fryer को निकाला, एक फॉयल सेट कर लिया है और बस नाम भर का ब्रश से तेल लगा के chicken के पीसेस को बारी बारी हम डाल देंगे। जब आप air fryer में खाना पका रहे हो, याद रखना बहुत सारी चीज़ों को आपको एक साथ नहीं डालना है, एक ही लेयर में, एक ही लेयर में आपको सारे chicken के पीसेस जितनी भी आती है वो डाल के इसको कुक करना है। जब ज़रूरत हो हम दूसरा बैच फिर से बनाएंगे, लेकिन सभी एक साथ डाल देंगे ना तो एक भी अच्छे से पकेगा नहीं। अभी इसे हम 15 मिनट के लिए 180 डिग्री पर पकने देंगे। जब तक chicken पके चलिए हम इसका ग्लेज तैयार कर लेते हैं। ये ग्लेज क्या है? ये वो तेल है, वो मसाला है, वो कोटिंग है जिससे इस chicken में एक अलग ही शान आ जाती है। थोड़ा सा तेल लेंगे, थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च की पाउडर और chicken tandoori पाउडर, बस नाम भर का ही लेना है। कटोरी में अच्छे से मिला लेना है और ब्रश के साथ इसको हम chicken में दोनों साइड में लगा देंगे। पंद्रह मिनट हो चुका है, मैंने chicken को बाहर निकाला है। अभी वो ग्लेज वाला जो तेल है उसको हम chicken के ऊपर हल्के से लगा देंगे। अब हम chicken को फ्लिप करेंगे, उसके दूसरे साइड में भी ये ग्लेज हम लगा के दोबारा हम air fryer के अंदर घुसा देंगे। ये बोनलेस chicken यूज़ किया था मैंने, इसीलिए मैं अभी इसको दोबारा 15 मिनट के लिए नहीं पकाऊंगी, मैं इसको 5 से 7 मिनट के लिए ही पकाऊंगी 180 पर, ताकि इसका रंग सुंदर हो जाए और ये पूरा अंदर से पक जाए। और बन गया हमारा हेल्दी chicken tandoori tikka.